देखिए बच्चों, आज का हमारा क्वेश्चन है, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की सीमाएँ लिखिए। डाल्टन ने जो परमाणु के बारे में बताया था कि परमाणु क्या होता है, जो उसने सिद्धांत दिया था, जो कि मैंने पिछले वीडियो में समझा चुका हूँ। जिन बच्चों ने ये वीडियो नहीं देखे हैं वो चैनल की प्लेलिस्ट में जा कर के देख लेना, है ना। आपको कहाँ पर मिलेगा? कक्षा ग्यारहवीं की केमिस्ट्री का चैप्टर वन, रसायन शास्त्र की कुछ मूल अवधारणाएं वाली जो प्लेलिस्ट बनी है उस पर आपको वीडियो मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में हम ये बात करेंगे कि डाल्टन ने जो परमाणु सिद्धांत दिया था, अब उस सिद्धांत में क्या-क्या कमियां थी, उस सिद्धांत की कौन-कौन सी सीमाएं थी, मतलब उसने क्या-क्या बताना छोड़ दिया, क्या-क्या बताना वो भूल गया था। तो देखिए इसका आंसर, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की सीमाएं निम्नलिखित है। देखिए डाल्टन ने जो परमाणु सिद्धांत दिया था उसकी जो सीमाएं हैं वो निम्नलिखित है। अब देखिए कौन-कौन सी सीमाएं हैं। पहला, भिन्न तत्वों के परमाणु एक दूसरे से भिन्न होने की व्याख्या ना कर पाना। जैसे कि एक तत्व हो गया ऑक्सीजन और दूसरा तत्व हो गया हाइड्रोजन। अब ऑक्सीजन तत्व का जो परमाणु है वो हाइड्रोजन तत्व के परमाणु से तो भिन्न है, क्योंकि ऑक्सीजन का उपयोग हम सांस लेने में कर सकते हैं, लेकिन हाइड्रोजन का कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। मतलब भिन्न भिन्न तत्वों के जो परमाणु हैं वो एक दूसरे से भिन्न भिन्न होते हैं, मतलब अलग अलग होते हैं। ऑक्सीजन का परमाणु हाइड्रोजन के परमाणु से अलग होगा और हाइड्रोजन का परमाणु ऑक्सीजन के परमाणु से अलग होगा। तो इस चीज़ की व्याख्या, इस चीज़ के बारे में डाल्टन नहीं बता पाया, ये इसकी पहली कमी थी। दूसरा, पदार्थों के परमाणु संयुक्त होकर यौगिक निर्माण के कारणों को स्पष्ट ना कर पाना। दो पदार्थ के परमाणु, है ना, पदार्थों के परमाणु, पदार्थों के परमाणु, एक पदार्थ का परमाणु हो गया हाइड्रोजन, इसके दो परमाणु हो गए, है ना, है ना, ये हो गया हाइड्रोजन का परमाणु, और दूसरा परमाणु हो गया आपका ऑक्सीजन। और जब दो परम, दो पदार्थ के परमाणु, मतलब जब दो तत्व मिलते हैं तो यौगिक बनता है। एक, एक पदार्थ हो गया हाइड्रोजन और एक पदार्थ हो गया ऑक्सीजन, एक तत्व हो गया हाइड्रोजन और दूसरा तत्व हो गया ऑक्सीजन। ये दो आपस में मिल गए और मिल करके इन्होंने क्या बना लिया, यौगिक बना लिया। तो इस चीज के बारे में डाल्टन ने नहीं बताया, ये इसकी दूसरी कमी थी कि पदार्थों के परमाणु संयुक्त होकर, पदार्थों के परमाणु संयुक्त होकर यौगिक का निर्माण करते हैं। यौगिक निर्माण के कारणों को, पदार्थों के परमाणु संयुक्त होकर के यौगिक का जो निर्माण करते हैं, तो उस यौगिक निर्माण के कारणों को स्पष्ट ना कर पाना। जो डाल्टन था वह पदार्थों के परमाणु के संयुक्त होकर यौगिक निर्माण के कारणों को स्पष्ट नहीं कर पाया था, है ना। अगला, यौगिक परमाणु। यौगिक परमाणु जैसे कि ये है एक प्रकार का यौगिक परमाणु या अणु, ये एक प्रकार से जल का अणु है, है ना। यौगिक परमाणु या अणु में परमाणुओं के मध्य बंधन बल। अब यहाँ पर दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन आपस में जुड़े हैं, तो कोई भी इंसान कब जुड़ता है? जब उसमें एक प्रकार का बल लगता है। जैसे कि ये ढप्पुल जो है ये मार्कर से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर एक प्रकार का बल लगा है, तब जाकर के अलग हो रहा है, मतलब कि दोनों के बीच में बल होता है। तो यौगिक परमाणुओं में जो परमाणु होते हैं, ऑक्सीजन का परमाणु और हाइड्रोजन का परमाणु, इन दोनों के मध्य में जो बंधन बल लगता है, इन इनके मध्य में एक बल काम करता है, उसको हम बंधन बल कहते हैं। अध्याय चार में विस्तार से बताऊंगा। उसको हम क्या कहते हैं? बंधन बल कहते हैं। तो उस बंधन बलों की व्याख्या ना कर पाना, तो जो जो हमारा डाल्टन था, डाल्टन ने यौगिक परमाणु के मध्य में लगने वाले बंधन बल की व्याख्या नहीं कर पाया था। अगला, गे लुसेक के गैसीय संयोजन नियम की व्याख्या न कर पाना। मैंने आप लोग को पिछले वीडियो में पढ़ा चुका हूँ गे लुसेक का गैसीय संयोजन का नियम, तो उसकी व्याख्या भी डाल्टन नहीं कर पाया था। गे लुसेक के गैसीय संयोजन नियम की व्याख्या भी डाल्टन नहीं कर पाया था। अगला, परमाणु। अब परमाणु क्या होता है और अणु क्या होता है, इसके बारे में भेद नहीं कर पाया। मतलब कि परमाणु किसको बोलते हैं? सबसे छोटी इकाई परमाणु होती है और परमाणु से मिलकर के बनता है अणु, तो उसके बारे में डाल्टन नहीं बता पाया था। तो ये डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की ये सीमाएं थी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।